नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. गुजरात के मोरबी शहर में माछू नदी पर बने केबल पुल के टूटने का वीडियो सामने आया है। इस हादसे में अभी तक 132 लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। यह घटना रविवार शाम को हुई थी। यह पुल करीब एक सदी पुराना था और मरम्मत एवं नवीकरण कार्य के बाद इसे आमजन के लिए पाँच दिन पहले ही खोल दिया गया था। पुल रविवार शाम करीब साढ़े छह बजे टूट गया था। राज्य सरकार ने पुल ढहने की घटना के लिए जांच के लिए समिति गठित की है। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार अंग्रेजों के समय का यह hanging bridge जिस समय टूटा उस समय उस पर कई महिलाएं और बच्चे मौजूद थे। एक प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि कुछ लोगों को पुल पर कूदते और उसके बड़े तारों को खींचते हुए देखा गया। उन्होंने कहा कि हो सकता है कि पुल उस पर लोगों की भारी भीड़ के कारण टूटकर गिर गया हो। पुल गिरने की इस घटना का वीडियो अब सामने आया है। इस पर लोग खड़े हैं और तभी अचानक पुल टूट जाता है। पुल ढहने की घटना की जांच के लिए पांच सदस्यीय उच्चाधिकारी समिति का गठन किया गया है। इसमें सड़क एवं भवन विभाग के सचिव संदीप वसावा और चार अन्य वरिष्ठ अधिकारी शामिल हैं। एक निजी संचालक ने लगभग छह महीने तक पुल की मरम्मत का काम किया था। पुल को 26 अक्टूबर को गुजराती नववर्ष दिवस पर जनता के लिए फिर से खोल दिया गया था। वहीं एक अधिकारी ने बताया कि मरम्मत का काम पूरा होने के बाद इसे जनता के लिए खोल दिया गया था, लेकिन स्थानीय नगर निकाय ने अभी तक कोई फिटनेस प्रमाण पत्र जारी नहीं किया था।